बल्लभगढ़ बस स्टैंड और नेशनल हाईवे पर अवैध रूप से चलने वाली इको वैन हरियाणा सरकार के राजस्व को चूना लगाने का काम कर रही है। प्राइवेट बसें भी अवैध रूप से सवारियां भरकर रोडवेज को नुकसान पहुंचा रही हैं, जिन पर समय समय पर रोडवेज महाप्रबंधक कार्रवाई करते रहते हैं, लेकिन इन पर अंकुश नहीं लग पाया है और अब प्राइवेट इको वैन चालक यहां सवारियां भरने में लगे हुए हैं, जिसका सीधा नुकसान रोडवेज को हो रहा है। बल्लभगढ़ बस अड्डे के रोडवेज महाप्रबंधक ने बताया कि वह समय समय पर इन लोगों के चालान करते हैं। उन्होंने लोगों से अवैध वाहनों में सफर न करने की अपील की है और सुरक्षित सफर के लिए रोडवेज को चुनने की सलाह दी है।
देखो, जो हमारे बस स्टैंड के पास से सवारी उठाते हैं, इलीगल चलते हैं, हम इनका चालान करते हैं। हम एक महीने में कम से कम हमारे 20-25 चालान होते हैं।
हम्म।
और जो ये लोग इसके अंदर बैठते हैं, हम उनसे भी ये गुजारिश करते हैं कि यहाँ पे सर्विस बहुत ज़्यादा है यूपी की, हरियाणा रोडवेज की, तो आप जो है ना ऑथराइज बसेस के अंदर ही बैठे हैं। इनके पास ना तो पूरे कागज़ पत्र होते हैं और ना ये ढंग से चलाते हैं, ये रफ चलाते हैं गाड़ी। अगर इनकी गाड़ी में अगर कोई दुर्घटना हो जाती है तो उसके लिए आपको कुछ नुकसान भी ज़्यादा होगा आपका और कुछ मिलेगा भी नहीं।
अच्छा।
बाकी जो है हमारी गाड़ियाँ हैं, ये फुल डॉक्यूमेंट होते हैं, इंश्योर्ड होती हैं गाड़ियाँ, और हमारे पास एक्सपर्ट ड्राइवर होते हैं जिनका टेस्ट लेके हम भर्ती करते हैं इनको।
तो सवारी की बात करें, जैसे किराया इनके इनसे आपका ज़्यादा होता है या कम का होता है?
नहीं, हमें इनके किराए का मालूम नहीं है, पर हमने अपना किराया हर रूट का निर्धारित किया हुआ है सरकार के नियम के अनुसार किलोमीटर पर।
आपको बता दें कि बल्लभगढ़ बस अड्डे पर अवैध रूप से इको वैन की गाड़ियां सवारियां ढो रही हैं और उनसे मनचाहा किराया भी वसूल रही हैं। सवारियों को झूठ बोलकर गाड़ियों में बैठाते हैं और कहीं भी उतार देते हैं, जिससे कि सवारियों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। बस अड्डे के आसपास सवारियां भरने वाले इको वैन चालकों के समय समय पर चालान भी किए जा रहे हैं, लेकिन अब लोगों को भी जागरूक होना पड़ेगा ताकि वे सुरक्षित सफर कर सकें। punjab kesari टीवी के लिए फरीदाबाद से सुधीर शर्मा की रिपोर्ट।